कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नजर डालते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चल पर संगरूर में रिष्टों को तार तार करने वाली घटना आई स्तामने पत्नी ने प्रेमी संग मिलकर पती को उतारा मौत के घार जालंदर के शिव श्योती स्कूल के बाहरी कठा हुए इसकों ने की हुलडबाजी पुलिस ने मौके पर पहुंच कर सदेडा जालंदर पुलिस ने पुलिस का स्टिकर लगा कर वहनों को बचाने वाले लोगों के लिए उनके खिलाश की कारेवाही किये चाला और अब हल चल विस्तार से साथ फेरे लेकर साथ जन्मों तक साथ निभाने का वाइदा करने वाली जीवन संगिनी ही मौत का कारण बनेगी ऐसा उसने कब सोचा था यह मामला सुनाम के गाउं बक्षी वाला का है जहां एक गरीब परिवार की दास्ता ने गाउं में कोहराम मचा गिया है गाउं का एक युवक पिछले एक महिने से लाबता था उसकी रिपोर्ट पुलिस में भी परिचनों द्वारा लिखवाई गई थी लेकिन अब मामले से परदा उठा तो लोगों के पैरों तले जमीन खिशन की तद गई पुलिस के अनुसार जीवन संगिनी नहीं अपने पती को मार कर घर में टॉयलेट के लिए 25 फीट गहरे खोदे गए गड़े में दफना दिया जिसके बाद पुलिस ने सकती से जब उससे पूचताच की तो पूरे गाउं में संसनी फैल गई और लाश को परामत कर लिया गया जिसके बाद पुलिस ने आरोपी पतनी और उसके प्रीमी को गुरुस्तार कर लिया है। जिसे माननी ये अदालत में पेश कर रिमान पर लिया जो रहा है। ताकि उनसे आगे की पूचताच की ज़ती है। संगरूर से हल्चल के लिए चस्वीर मान की भी हो। जो भी तात सामने आओंगे, जो भी दोशी होंगे, उननने बक्षानी जाओगे। तो तीसदे दरानी हम पता लगू काजी, हजी शाक का है। संगरूर से बीवच्ची दना दी गल होगी है, कोई पता नी हजी। हजी अजी सानु खावर मिली है, हजी एथ पता लग्या बहू आप मननरी है, कैंदी भी कुई चा मुंड़ू। कैंदी भी मैं मारे है, कैंदी मैं सर्ते बीवच्ची मुंड़े दे। सानु शाक कता है गी सी बहू दे, असी पोर्ट बिल ख्याई सी ठानी जा। कि अजा पता लग्या अपला के अजिकारवाई होुए। अजo भी रहे थिढ़ू हाब जैत वार्ट बच्ची मुंड़े गी सी अधिकारवाई होई। जोब देक हैंगे जब कर दो चाहनी कुभा स्ना está बाठहा श्क्राइब मुझिए देख्ण पर माम एक चाहने जाने मुझिए जिए जिए जातर। हम ना कोई प्टा व्हे रोचाया जोटे आ शुण संते हैं मुझिए म स्थीडीए जिना भीपता ने मिया जाल अंदर के शिव जोती स्कूल के बाहर लगबग 500 युवक इकठा हो गए और हुलडबाजी करने लगे मिली चानकारी के मताबिक स्टूडेंट्स का निया परधान चुना जाना था जिसके चलते यह नोजवान यहां इकठा हुए थे और हुलडबाजी करने लगे जिसके बाद PCR की टीम मौके पर पहुंचे और उन्हें देख नौजवान वहां से निकल गए इस मौके पर पुलिस अधिकारी ने बताया कि उन्हें स्कूल की तरफ से फोन आया था कि 400 से 500 नौजवान स्कूल से बाहर आकर हुलडबाजी कर रहे हैं जैसे ही वे यहां पहुंचे त जब उन्होंने नीचे आकर देखा तो उसकी कार का शीशा तूटा हुआ था जालंदर से पंकच शर्मा की रिपोर्ट यह जब आया है इदे वरेज़े को क्लियर नहीं हो जाया है पकी तब्तीज कर गए अज़ आसपास से CCTV आशनकों किसे फोटो बांदी है ता की जाओगा बेल्कुल कार बेकिती गए जो भी बंदी कार बेकिती जाएगी तारा लाइज जेखो जीडिए जो भी बंदी कार बे अज़े सब्सक्राइब जो भी आपने बच्चा ले आना रहा है या कोई और फिकरमन्दा पेरेंट्स बहुत जादा फिकरमन्दा गया ऑधिकर पार में सेवेस्टी वार्शी किता ओजिकीनी नहीं जाओगा उन्हादी सेवेटी बात है श्कूल दे बाब लात ही पीसर ला सब्सक्राइब करते हैं कि जड़े मंडीर जड़े नोजवान है राप अटक रहे हैं एक इना दे कनून डर खतम हो गया इना थी जड़ा है को एक रजनीश है का नादा को परतान है सब्सक्राइब करते हैं कि जड़े मगरे आए या किना ने कठे किता है को तोड़ गाया ओधी भर पाई कौन करो जुम्मेबर कि दिया उन्हादे बाहन टोटे या उन्हादी अपां इन्वरेशन लेगे जो भी कमलेंट होएगी उन्हादे कारवी किती जाएगी कि अधिविज नबर दो ट्रण शुक्रिया को सब्सक्राइब कर ने बच्चे सि तभी यकीनिकार्श है उन्हान ने पता निंग की कुछ नहीं लाया हो याशिका तो इना नॉंसेंस क्रेट करते हैं इना फूलर भी उचा रहे सिगे मोट साइगल दे पठाके चला रहे सिगे तुभी देख्या होना वीडियो कार दे उत्ते बैठे रोला पारे किना को नोबा कार और उत्ते चाते बैठे डिकी कुली जीप लें दी इने मोट साइगल कि ने दिती है कि यह ना कठा करके जा रहे है कुछ तरफ पंजाब सरकार की और से हत्यारों को लेकर पूरे राज्य में सक्ति की हुई है वहीं जालंदर पुलिस ने मुस्तैती दिखाते हुए जिन वहनों के उपर पंजाब पुलिस के स्टिकर या लोगों लगे हुए है उन पर भी सक्ति करनी शुरू कर दी है समंध में इचानकरी देते हुए एसीप रंधीन कुमार ने बताया कि पंजाब पुलिस के स्टिकर जो नाजाइज प्रजोग कर वहनों को बचाया जा रहा है उसके तहत जो लोग पंजाब पुलिस में है या नहीं उन पर सक्त कारवाई करते हुए वहनों के चालान किये गए हैं। इसके साथ ही उन वाहन चालकों को चेतावनी भी दी गई है कि अगर दोबारा स्टिकरों का इस्तेमाल किया गया तो मामला दर्ज कर सक्त कारवाही की जाएगी। नाल नाल उनानों सिंसिटाइज किता गया है बट उसके सक्त वार्निंग दिती गई है कि जेकर दुबारा होया तो पंजाब पिलिस परचा देन तो भी गुरेज नहीं करेंगी। देखो जी रेड ते ब्लू लाइट जो होंदा है वो स्टेट दा एक सिंबल होंदा है ते एक किसी पटिकलर गर्यों नहीं अलाउंड होता है जो सरकारी गडिया होंदी है प्राइवेट गडियों ते तुसी कोई भी पावे मुलाजी में ना हो अपने मर्जिनाल रेड ब् उठाते हुए सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर जिन लोगों ने हत्यारों सहत फोटो या वीडियो पोस्ट कर रखी थी उन पर सक्ति करते हुए मामले दर्च किये गए थी लेकिन अगत दिवस अभिसर के दस वर्ष के बच्चे पर मामला दर्च होने पर राजनितिक क अगर इसके बावजूद भी कोई व्यक्ति अपने सोशल मीडिया पर अपति जनक फोटो या वीडियो नहीं हटाता है तो उस पर सक्त कारवाई की जाएगी वहीं जब इस सबंद में DCP Law & Order जगमोहन सिंग से बात की गई तो उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया सेल वर्ष सभी उच्च अधिकारियों को उन तमाम लोगों के सोशल मीडिया अकाउंट चेक करने के निर्देश दे दिये गए है अगर फिर भी कोई कोता ही वरतेगा तो उ शालंदर से पंकच शर्मा की रिपोर्ट प्रिज मोहनसूरी ने प्रैस वार्ता कर विक्रम जीठिया त्वारा दिये गए बयादेगे की सक्त शब्दों में निंदा की है उन्होंने कहा कि इस बयान से यह साबित होता है कि मजीठिया पूरी तरह से डर गए हैं उन्होंने कहा कि कुछ दिन पहले विक्रम मजीठिया बयान दे रहे थे कि वे सूरी के घर जाकर पारिवारिक सदस्यों के साथ दुख सज्जा करेंगी लेकिन गत दिनों प्रेस कांफरेंस कर जो बयान दिये गए हैं वे सीधे तोर पर नौजवानों को गलत संदेश दे रहे हैं जो कि पंजाब राज्ये के लिए बड़ी चिंता का विशे हैं वही बिज मोहन सूरी ने कहा कि विक्रम मजीठिया द्वारा दिये जा रहे बयानों के साथ सूरी परिवार भी सैमत नहीं हो सकता है अगर मजीठ जिठिया इसी तरह के बयान देते रहेंगे तो सूरी परिवार इन्हें जवाब देता रहेगा अमरे सर से हल चल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट विक्रम सिंग में जिठिया ने एक बयान देता है बल्कि पीसी कीती है और बड़ा कुछ हो देच बोले है पहले वी सू किरम सिंग में जिठिया नों जवाब देना बहुत जरूरी है सब तो पहला उन्हाने किया कि वोट मंगन मैं कारकार गया मैं में जिठिया साथ नों कुछना चांदा दस्वालाकलोनी सुंदर नगर तेलक नगर मुसलम गंज चकिन्यकार ने तकिदे किदे कार गए प्रफ दो अपने पठे पठे समझे जो ना सिरफ उन अदे करांचे जान दे रहे सानू काफी फोन आंदे रहे कियसी तो अड़े काराना चांदे हैं इमन देन नने बोड भी पेजे चंडे भी लगाते साड़े को कुछे बगार साड़ी कोठी दे उपर और खुद विकरम स सब्सक्राइब काफी देर खड़े रहे कि साथे वह लोग का पाया जाए यह नहीं पाया बठेंडा में कॉंग्रेस भवन में सविधान दिवस बनाया गया जिसमें कॉंग्रेस के सभी कारेकरता वनेता मौजूद रही इस मौके पर नव नियुक्त परदान राचन गर्ग ने कहा कि डॉक्टर भीमराव अंबेटकर ने इस दिन सविधान लिखा था जुरान उन्होंने सविधान को पढ़कर भी सुनाया और सविधान में जो कानून लगू किये गए हैं उस पर चलने के लिए प्रेरित किया उन्होंने कहा कि सभी कारेकरताओं को एक चुठ होकर क के लिए काम करना चाहिए ताकि पार्टी को बुलंद उचाईयों तक ले जाया जा सके बठिंडा से हल्चल के लिए नरेश कुमार की रिपो आज कॉंग्रेस पार्टी ने डॉक्टर भीमराव बेटकर जीदवारा 26 नुवंबर 1909 जो सविधान त्यार करके दिता सी ओस दि कॉंग्रेस पार्टी ने सविधान नू लागू किता सी और लागू करके बावा भीमरावं बेटकर जीदी सोच दे पहरा दिता सी एस विधान टोटल निरपक्ख है ए तरम निरपेक्ष तानू रोड़ता दिन्द है और लोकां दी वचार तारा नू अजाती दिन्द है ए जीदे वेच चार स्तंब बने सी जीदे वेच कार्ज पाली का निया पाली का विधान सबा ते प्रेस दिये जाती केर फॉर ऑटिजम फांडेशन में ग्रुप पेरेंट मैनेजमेंट ट्रेनिंग का आयोचन किया गया जिसमें एसे चो पतारा इंस्पेक्टर अर्शप्रीत कॉर ने बतार मुख्यतिती शरकत की जुरान उन्होंने वोमन इंपावर्मेंट पर बात करती हुए बताया कि किस तरह से हमें जिंदगी की लड़ाई लड़ते हुए अपने आपको तूटने नहीं देना है और अपने अंदर के हुनर को पहचानना है वहीं इस मौके पर चीफ एडवाइजर अतुल मदान और प्रबंदक निदेशक रगू बहल ने उन्हें विश्वास दिलाया कि वह इस सर्वाइब कर रहे ने उन्हानों भी थोड़ा जा स्क्योर करया जा सके उन्हानों जो सदियां पंजाब पुलिस हेल्प लाइन नंबर ने वन वन टू वन बारे अवेर किता जाए और अजे बच्चेयां दी पॉकेट कोई अडेंटिटी या फोन नंबर पेरेंट सा अजी डिजीज नहीं है कि जिन्हों क्योर नहीं किता जा साथा इधिछ थोड़ा जा स्पेशल केर करन दी जुरूरत है कि उनना दा बच्चा लाइफ टाइम उनना चीजानों सर्वाइब करेगा अज पेरेंट से तो उनना दी कर सकते है और इस चीली अवेरनेस प्रोग्र अजीज नहीं बलाया सिगा बेसिकली साथे दो परपस सिगे एक ते वुमेन इंपार्मेंट ते गल कर रहे सी दूसरा बच्चा दी सेफटी के में किती जा सके सो उनना तो बैटर हो और कौन दा सकदा सी सो उनना ने पेरेंट्स नो बच्चा दी सिक्यूरिटी परपस ली जागरुक किता ओदे बारे उनना ने दस्या कि जिमें कोई वी जड़ी इंसिडेंट था दसके ते नहीं आंदा सो दली आपा बच्चे आंदी जेब देविच कोई आईडी कार आलवेस पाके रखे कुछ उननने जड़े पंजात सरकार ने चलाए ने एक सो बारा नंबर र सानूं देखे आज सारे पेरेंट्स हों जाकरुक किता अमरिस्तर में एक विद्वा मानी अपने एनराई बेटे पर बहु द्वारा कैनेडा में जूटा पर्चा दर्ज करवाने का आरोप लगाया है इस समंद में जानकरी देते हुए प्रेस वारता के दौरान लड़के की मता बलजीत कवर और एडवोकेट कपिल देव ने बताया कि बलजीत कौर के बेटे की शादी नवपृत काॉर से हुई थी और उन्होंने कहा कि लड़की का पिता जो की पंजाब पुलिस में एसाई है वे भी उनको जूटे मुकदमे में फसाने की धमकी दे रहा है इसलिए उन्होंने प्रशासन से नियाए की गोहार लगाई है अमरिस्तर से हल्चल के लिए सुनील खोसला के लिए कुडी लड़ाई रखदी रोज के लगालतों मतलब जदों लड़ती हैं था टेनाल नी रहना था टेनाल नी रहना मी ते ओथे जाके मुड़के एक दन चाकू मारता मुंड़े अनन अलग कर देता मुड़के ओधा फादरों नूं मुंड़े मेरे नितमक्या लूँदा ही के तून फोन कार जाद के ओथे फ्लीस दे इंस्ट्रेक्शना ही के तू मतलब ना नू फोन करना एक दुझे नू ना थी मतलब मैसेज करना दे ना इनने किलो मीटर नेड़े ही होना एक दुझे दे वियानू किनी दिन होगी या विया उनना दो जनवरी दा सी लड़की तो र बस एही तो जोने एक फैंसला ओ जो बैठके विजे नहीं रहना एक दुझे दे ना थे वक्रे हो जो ते केस वापस लेलनो थो पर ओके अंदे ही केस नी वापस लेने जदे के चूटे केस पायो ए सारे लेड़ी आये ने साड़े कूल बल जीत कौर जी इनना दे बेटे दी अधर जीत कर देना अमरी सर्दे वाले लड़की लड़की दी पी यार तो लेके मैं रहे सारा खर्चा इनने चक्या बेटा अड़री पी यार से गाजी हो थे उते पहला दे थे भी नहीं खराब किता हो नहीं बट उत जाके ज़्यादा ही गिता है उन्हीं असौल्ट काफी लड़की लड़की ने अपने प्री प्लैंट मताबिक ही उते केस भी पाते और अधा फादर भी थे यह सही है जी पंजाब हो भी चूटे केस्वान फिर देने नहीं बटिंडा में एक नौजवान ने अपने जनम दिन पर खूंदान केंप लगाया जिसमें सतर के करीब नौजवान करते हुए बताया कि इस मौके पर सभी नौजवानों को प्रेरित किया गया है कि नशे की दलदल से निकल कर अच्छे कारे करने चाहिए जो समाज में प्रशंसनिये हूं इस मौके पर सभी रक्तदानियों को ट्रॉफी और स्टिफिकेट देकर समानित किया गया और सभी को रिफ्रेश्मन्ट भी दिया गया बठिंडा से हल्चल के लिए नरेश कुबार की दिपो बेख दें कि ब्लाड बेंका देवेच ब्लाड नहीं मिलता पर जड़ी आई दी जनरेशन है जड़ी अपराले कार रही है इना देना अले चीज पूरी होगी मेरा नाम नव जो संग निमाब धिंडा आज माब दे जानम देंटे ब्लाड केंप लगवाया है जी नाभा ब्लोक के गाउ रोटा साही में स्थित गुर्द्वारा नौवी पातशाई में हिंद की चादर श्रीगुरु तेंग बहादुर जी के शहीदी परव को समर पेतती इन दिवसिये शहीदी जोड मेला मनाया जा रहा है जिसकी शुडवात श्रीगुरु ग्रंत साहिब जी की चत्र चाया और पंच प्यारों की अगवाई में विशाल नगर कीरतन निकाल कर की गई ये नगर कीरतन नाभा के अलग अलग गाउं से होता हुआ वापिस गुरुद्वारा साहिब में आकर संपन हुआ इस मौके पर शिरुमनी गुरुद्वारा प्रमंदक कमिटी के सदस्य सत्विंदर सिंग टोड़ा सहत संगतों ने इस नगर कीरतन में भाग लिया इस दोरान उन्होंने सभी संगतों को गुरुद्वारा दिखाएगे मार्क पर चलने के लिए प्रेरित भी किया नबा से हल चल के लिए राहुल खुराना की रिपोर्ट गुरुद्वारा देखाएगे मार्क पर चलने के लिए दुनिया दे अतिहादे विच एप पहली शाहदता है अपने तरली हर बंदा शाहदे देना है किसे दे विच आघटाए लेएं तरवन्दी अजादी वासे मुनक तकारा भासे समुचे संसार देंदर पाशा तान्सीक तियुख आता सचे पाशाने साहदे देती तरवन्दी रिखा ती और जी ओ जी ओ और जी ने रज़ा संदेश देटा उना दे शाथ हो जिते मुझी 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 सेज़ा कर दिया है आओ उना दे बखाय रासे पर चल के अप अपना जीवन सब्सक्राइए सेत शक्ति पीठ श्री देवी तला मंदिर पावन सरोवन तट वासनी पर स्थित विश्व मुखी मा त्रिपूर मालनी धाम में सब्ताहिक भजन संद्या करवाई गई जिसमें कृष्ण मुझीकल ग्रुप से गायक हरविंदर कुकी और पाटी ने गणेश वंदना को गाकर इस भजन संद्या की शुडवात की जिसके बाद गायक हरविंदर कुकी ने माभगवती के भजनों को गाकर उपस्तित माभगतों को जूमने पर विवश कर दिया वहीं माता की चौंकी में मंच संचालन बल्देवानन ने गिया इस अफसरपण श्री देवी ताला मंदिर प्रमंद कमेटी के महा सचिव राजेश्वेज, वरिष्ट उपरधान ललित गुपता, कोशाध्यक्ष पविंदर बहल, संयोक्त सचिव सीए वियमारोडा, पूर्व परधान विनोध गुपता, बल्देवानन, पार्शद रीटा सीमा गलोत्रा, यादव खोसला, रमन शर्मा, भारत भूशन बजाज, जग मोहन सिंग खोसला, प्रदीप पुचारी, मनुचाबडा, पूर्व, पार्शद भूशन कोली, गायक गोपाल पांडे, सोनील अरोडा, राचु मखीज, रजनी मखीज, शिव मखीज, मैतरी मखी राकेश बिल्ला, ललित शर्मा, लक्की, इंद्रजीत सिंग राही, अशुनी चोपड़ा, आरुन वर्मा और नीरज मित्तल सहत, बड़ी संख्या में माभगतों पस्तित रहे, जालंदर से हल्चल के लिए सुदेश बगत कीरी पूशन के पूलेशन करना, ओ नमाशिवा, हो नमाशिवा, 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 लोझे सब्सक्राइब हो युजिर गोई नीडिया आए रहर वें मिट्राइब लिखेल वांदेने, और अगले मिहने दी तीज रीगनों, मंदिर श्री राम बालाजी धाम चैरिटेवल ट्रस्ट काले घनूपुर अमरिस्तर में महंत अश्वनी कुमार महाराज का जनम दिवस बड़ी धुम नम से मनाया गया इस मौके पर मोहित कुमार पाटी और अन्य भचनमनलियों ने बालाजी की महिमा का गुणगान कर वस्तित वक्तों को जूमने पर विबश कर दिया इस मौके पर अस्तांक्य बगजन भी मौजूद रहे अमरिस्तर से हल्चल के लिए सुनील खोसला की रिपोर सेना ने पूच में आंद लगाई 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 झाल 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 बठंडा के लाइन पार इलाके वा रेलवे कलोनी में लगातार हो रही चोरी की वारदातों को ट्रेस करते हुए थाना कैनार कलोनी पुलिस ने चोर गिरों के पांच सदस्यों को नामचत करते हुए तीन को ग्रिफतार कर लिया है जबकि दो चोरों की ग्रिफतारी होनी अभी बाकी है जिनकी ग्रिफतारी के लिए पुलिस चाप मारी कर रही है इस समंध में एसेसपी बठिंडा जेल नचेजियन ने बताया कि पिछले दिनों लाइन पार इलाके वा रेलवे कलोनी एरिया में लगातार हो रही चोरी की वार तु सुचना के अधार पर आरोपी सुखविंदर सिंह निवासी परस Рामनगर बठिंडा अर्जुन सिंग उुर्फ कालू निवासी परस नंगर तथा संचेपाल निवासी मुलतानिया रोड बठिंडा को ग्रिफतार कर लिया गया है जिनके पास से छे गया सिलंडर एक ले परियास कर रही है जल्द ही उन्हें भी ग्रिफतार कर लिया जाएगा बठिंडा से हल्चल के लिए नरेश कुमार की रिपोर्ट पिछले दिन जड़ी रेल्वे कौटर बंद सीगे उनने जड़े ताले तोड़ के चोरी हो दिया सीगा जस्पंदी से सुखा जड़ा नामजद कीता गया सीगा उसला सुखे दीन शान देगी ते अगए देच जड़ा सुखे ने जड़े बोश्केश्ते मन्या सी बेड़े चोरी करता सीगा ऑगए संजेपाल उतर अवधेवान नू मुल्तान तुर बिढ़नन वेहिदा सीगा उन गर्फतर कीता ह और अब अंद में हल्चर की कतिवितियों पर एक नजर फिर से संगरूर में रिष्टों को तार-तार करने वाली घटना आई स्तामने पत्नी में प्रेमी संग मिलकर पती को उतारा मौत के घार जालंदर के शिव च्योती स्कूल के बाहरी कठा हुए उतकों ने की हुलडबाजी पुलिस ने मौके पर पहुंच कर सदेडा जालंदर पुलिस से पुलिस का स्टिकर लगाकर वहनों को बचाने वाले लोगों के लिए उनके खिलाज की कारेवाही किये चाला इसके साथ ही अब तक की गतिविदिया समाप्त होती है और ताजा चौनकरी के लिए देखते रहें हल्चर कर दो